हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे water pipe line के estimate को कैसे बनाया जाता है और उसकी क्वांटिटीज़ को कैसे कैलकुलेट किया जाता है। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा आज का ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं जो है फर्स्ट आइटम्स है excavation in foundations and trenches. इसमें हम बात करेंगे जो है mnrega सिक्योर कोड है sixty point seven zero four and four times zero. सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे जो हमारे पास टोटल नंबर्स ऑफ pipe है हम यूज कर रहे हैं वो है 125 नंबर, और जो पर pipe की लेंथ है हमारे पास वो है 6 मीटर, और जो कटिंग विड्थ है हमारे पास वो है 0.45 मीटर, और जो कटिंग हाइट है वो है दोस्तों 0.45। तो टोटल क्वांटिटी हमारे पास कैलकुलेट हुई है दोस्तों एक सौ इक्यावन point eight seven five cubic metre. पर क्यूबिक मीटर जो है कटिंग और रिफिलिंग का रेट है दोस्तों सैंड का वो है तीन सौ तीस point six five four cubic metre. तो टोटल अमाउंट हम कैलकुलेट करेंगे दोस्तों, जो हमारा टोटल क्वांटिटी कैलकुलेट हुई है एक सौ इक्यावन point eight seven five into तीन सौ तीस पॉइंट सिक्स फाइव फोर। तो दोस्तों टोटल अमाउंट हमारे पास कैलकुलेट हो जाएगा। नेक्स्ट आइटम है हमारे पास water pipe line. जो हमारे पास water pipe line का डाया है दोस्तों वो है पंद्रह एम एम डाया हम यूज करेंगे water pipe line का। तो providing and laying in trenches galvanised mild steel tube, जो हमारा mnrega सिक्योर कोड है दोस्तों इसका 60.3.5 हम यूज करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो टोटल नंबर्स ऑफ pipe है हमारे पास 125 और पर pipe की लेंथ है हमारे पास 6 मीटर। तो टोटल क्वांटिटी हमारे पास कैलकुलेट हुई है दोस्तों 750 रनिंग मीटर। पर रनिंग मीटर जो हमारे पास रेट है pipe का दोस्तों वो है एक सौ सैंतीस point zero four four पर रनिंग मीटर। तो टोटल अमाउंट हम कैलकुलेट करेंगे जो हमारा क्वांटिटी थी 750 मीटर इंटू एक सौ सैंतीस पॉइंट जीरो फोर फोर, तो टोटल अमाउंट हमारे पास कैलकुलेट हो जाएगा। नेक्स्ट आइटम है दोस्तों हमारे पास कन्वेंस, जो हम कन्वेंस यूज करेंगे तेईस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस पॉइंट पचहत्तर हमने कन्वेंस यूज किया है। तो आपको दोस्तों इसके बारे में हम आपको पूरी डिटेल में आपको जानकारी देते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे जो हमने water pipe line यूज की थी उसकी टोटल क्वांटिटी थी हमारे पास दोस्तों 125 नंबर। मार्केट रेट और शेड्यूल रेट जो पर pipe का डिफरेंस हमारे पास कैलकुलेट हुआ है दोस्तों है 5.83। तो टोटल डिफरेंस हमारे पास कैलकुलेट हुआ है सात सौ अट्ठाईस पॉइंट सेवन फाइव। नेक्स्ट आइटम है दोस्तों हमारे पास union, 10 नंबर्स हमने union यूज किए हैं और जो पर union का रेट है दोस्तों है 95। तो टोटल अमाउंट हमारे पास कैलकुलेट हुआ है दोस्तों है नौ सौ पचास रुपीज़। नेक्स्ट आइटम है दोस्तों हमारे पास socket, जो हम socket यूज कर रहे हैं 115 नंबर हमने socket यूज किए दोस्तों, और जो पर socket का रेट है दोस्तों है पैंतीस रुपीज़। तो टोटल अमाउंट हमारे पास कैलकुलेट हुआ है चार हज़ार पच्चीस रुपीज़। नेक्स्ट आइटम है हमारे पास वाटर टैंक, जो हम यूज कर रहे हैं 2 नंबर्स हम वाटर टैंक यूज कर रहे हैं दोस्तों, और पर वाटर टैंक का हमारे पास जो अमाउंट है मार्केट रेट वो है सत्तावन सौ रुपीज़। तो टोटल अमाउंट हमारे पास कैलकुलेट हुआ है ग्यारह हज़ार चार सौ रुपीज़।
दो वाटर टैंक का। नेक्स्ट है दोस्तों हमारे पास गेट वॉल, तो टू नंबर्स हम गेट वॉल यूज़ कर रहे हैं और मार्केट रेट है पर गेट वॉल का वो है पाँच सौ रुपीज़। तो टोटल अमाउंट हमारे पास कैलकुलेट हुआ है one thousand rupees. Next item है हमारे पास फ्लोट बाल विथ फिटिंग, जो टू नंबर्स हमने यूज़ किया है तो उसका अमाउंट हमारे पास कैलकुलेट हुआ है सोलह सौ रुपीज़। नेक्स्ट आइटम है दोस्तों हमारे पास वाटर टैंक स्टैंड, जो हम स्टैंड यूज़ कर रहे हैं, टू नंबर्स हम स्टैंड यूज़ कर रहे हैं तो टू नंबर स्टैंड का हमारे पास जो अमाउंट कैलकुलेट हुआ है वो है फोर थाउजेंड रुपीज़। तो नेक्स्ट आइटम है हमारे पास जो हम L-bow यूज़ कर रहे हैं फिटिंग में, फाइव नंबर्स हमने L-bow यूज़ किया है और मार्केट रेट है फोर्टी फाइव रुपीज़ पर L-bow का। तो टोटल अमाउंट हमारे पास कैलकुलेट हुआ है दो सौ पच्चीस रुपीज़। और जो हमारा टोटल कन्वेंस यूज हुआ है दोस्तों वह तेईस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस पॉइंट पचहत्तर रुपीज़, जो हमने आपको estimate में ऑलरेडी मेंशन किया हुआ है। टोटल estimate का जो हमारे पास अमाउंट कैलकुलेट हुआ है water pipe line का वो है दोस्तों एक लाख अठहत्तर हज़ार नौ सौ तीस रुपीज़।